Surya Kumar Yadav और ishan kishan की विस्फोटक पारी के बाद Rinku Singh के धमाल से टीम इंडिया ने टी ट्वेंटी सीरीज के पहले मैच में दो विकेट से रोमांचक जीत दर्ज की है। Rinku Singh ने आखिरी बॉल पर छक्का लगाकर टीम इंडिया को जीत दिलाई। गुरुवार को खेले गए टी ट्वेंटी सीरीज के पहले मैच में ऑस्ट्रेलिया ने भारत के सामने जीत के लिए दो सौ नौ रन का लक्ष्य रखा था। भारतीय टीम ने उन्नीस दशमलव पाँच ओवर में इस लक्ष्य को हासिल कर लिया। इस मैच के आखिरी ओवर में जबरदस्त रोमांच देखने को मिला। भारतीय टीम को आखिरी ओवर में छह गेंद में सात रन बनाने थे। Rinku Singh ने इस ओवर की धमाकेदार शुरुआत की और गेंदबाज सीन एबट की पहली ही गेंद पर चौका लगाया। इस ओवर की दूसरी गेंद पर लेग बाई के रूप में एक रन बना। ओवर की तीसरी गेंद पर अक्षर पटेल स्ट्राइक पर थे और अक्षर पटेल इस गेंद पर गेंदबाज सीन एबट को कैच दे बैठे। इस ओवर की चौथी गेंद पर रवि बिश्नोई रन आउट हो गए। हालांकि भारतीय टीम के लिए राहत की बात रही कि इस गेंद पर Rinku Singh स्ट्राइक पर आ गए। अब अंतिम दो गेंद पर भारत को जीत के लिए दो रन बनाने थे। ओवर की पांचवीं गेंद पर Rinku Singh ने सीमा रेखा की तरफ शॉट खेला और दो रन के लिए भागे, मगर दूसरा रन लेने के चक्कर में अर्शदीप सिंह रन आउट हो गए। अब भारत को जीत के लिए आखिरी बॉल पर एक रन की जरूरत थी। Rinku Singh ने छक्का लगाकर टीम इंडिया को जीत दिला दी। हालांकि यह गेंद नो बॉल थी, जिसकी वजह से टीम इंडिया ने उन्नीस दशमलव पाँच ओवर में ही इस मुकाबले को जीत लिया। Rinku Singh ने चौदह गेंद में चार चौकों की मदद से नाबाद बाईस रन की पारी खेली। वहीं इस मैच में इससे पहले ऑस्ट्रेलिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए जॉश इंग्लिस के पचास गेंद में एक सौ दस रन और स्टीव स्मिथ के बावन रन की मदद से बीस ओवर में तीन विकेट पर दो सौ आठ रन बनाए। जॉश इंग्लिस ने सिर्फ सैंतालीस गेंद में शतक लगाया। उन्होंने आरन फिंच की रिकॉर्ड की बराबरी की, जिनके नाम ऑस्ट्रेलिया के लिए सबसे तेज सैंतालीस गेंद में शतक लगाने का रिकॉर्ड था। ऑस्ट्रेलिया के दो सौ नौ रन के लक्ष्य के जवाब में भारतीय टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही। ऋतुराज गायकवाड़ बिना कोई रन बनाए रन आउट हो गए। वहीं यशस्वी जायसवाल ने आठ गेंद में इक्कीस रन की पारी खेली। हालांकि इसके बाद ishan kishan और Surya Kumar Yadav ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की। दोनों बल्लेबाजों के बीच शतकीय साझेदारी हुई, जिसकी वजह से टीम इंडिया लक्ष्य के करीब पहुंच सकी। ishan kishan ने उनतालीस गेंद में अट्ठावन रन की पारी खेली। वहीं Surya Kumar Yadav ने बयालीस गेंद में अस्सी रन बनाए। तिलक वर्मा ने बारह रन और अक्षर पटेल ने दो रन का योगदान दिया। वहीं इस मैच में कई रिकॉर्ड्स भी दर्ज हुए। Surya Kumar Yadav ने टी ट्वेंटी में सौ छक्के पूरे कर लिए। उन्होंने यह कारनामा सिर्फ सैंतालीस इनिंग में किया। इसके अलावा टीम इंडिया ने टी ट्वेंटी में सबसे सफल रन चेज किया। भारतीय टीम ने दो सौ नौ रन का टारगेट हासिल किया। यह टी ट्वेंटी में भारतीय टीम का सबसे सफल रन चेज है। इससे पहले साल दो हज़ार उन्नीस में टीम इंडिया ने वेस्टइंडीज के खिलाफ दो सौ आठ रन के टारगेट को हासिल किया था। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। खेल जगत और उससे जुड़ी अन्य खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe करें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।